हलो एवरिवन वेल्कम टू माई चैनल आर के मेकवर में जहां हम बात करते हैं फैशन, मेकप और ब्यूटी की बट आज हम आपके लिए लाए हैं कि आप साडी में कैसे स्लिम और सेक्सी लग सकते हैं और कैसे आप दूसरों को अपनी और अट्रेक्ट कर सकते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि इस सब लुक को पाने के लिए आपको किस तरह का फैबरिक छोड़ना होगा और किस तरह का प्रिंट आपको छोड़ना होगा पसंद तो करते हैं लेकिन उसमें हमारा स्लिम लुक नहीं आता तो सबसे पहले मैं बात करूंगी cotton की साड़ी कुछ इस तरह की होती है ये देखिए इस तरह की cotton की साड़ी होती है तो इस साड़ी को हम avoid करेंगे इससे क्या होता है cotton की साड़ी जो होती है वो fluffy fluffy look देती है तो वो साड़ी भी हम avoid करेंगे उसके बाद हम next हमारी साड़ी है करेंगे next हम बात करेंगे कुछ इस तरह के print की बड़ा print हमें नहीं लेना है और border हमें चोड़ा नहीं लेना इससे क्या होगा हमारे जो प्लेटे रेशा फिवो नेची से एकobi पेश्प में नहीं आते और वो इदर-अधर गुंते रहते ह्यां पूरी शेप बोडी की खराब कर देता है तो अब हम बात करेंगे किस तरह की साड़ी आपको लेनी चाहिए यह है मेरी कुछ डार कलर की साड़ी है आप डार कलर ले सकते हैं कोई भी डार कलर प्रेंट छोटा होना चाहिए और कपड़ा शिफोन जोर्जट या क्रेप टाइप अब हम बात करेंगे अरे सब कुछ छोड़ देंगे तो हम पहनेंगे क्या पार्टी में क्या पहनेंगे शादी में क्या पहनेंगे तो उसके लिए भी वो भी हमने आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया है अब हम बात करेंगे कुछ इस तरह की साड़ी की आपका ये फाब् किस तरह आप लग सकते हैं slim एकदम perfect और sexy अब हम बात करेंगे कुछ इस तरह की साड़ी की यह साड़ी जो है मेरी pure georget की साड़ी है प्रिंट आपका छोटा होना चाहिए color bright हो गया है इसमें border चोड़ा है इससे कोई फरकनी पड़ता क्योंकि यह thread work से बना हुआ है तो इसलिए यह बहुत ही इसके flavor है एकदम smooth आते हैं और पहने में एकदम easy रहती है और आप sexy लगते हैं बहुत ही खूबसूरत लगते हैं तो please आप मेरे इन tips को follow कीजिए और साड़ी जरूर try कीजिए इस तरह की जो मैंने बताई है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो like share और subscribe कीजिए thumbs up देना ना भूलिए इससे क्या होता है मेरे को बहुत खुशी होती है कि लगता है कि शायद आप मेरी वीडियो को पसंद कर रहे हैं और मेरा मन करता है मैं अच्छे अच्छे topic लाऊं आप लोगों के तो okay guys thank you bye bye see you soon